आज ज़िदी ओनलाइन साइंस क्लास विच आप सब दा स्वागत है ए लेक्चर शिरिमती पवंदीप को और साइंस मिस्ट्रेस गौर्मेंट गर्ल्स सीनियर स्केंडरी स्कूल बसी पठाना जिला फतेगड साहिब अते शिरिमती पमल प्रेद को और साइंस मिस्ट्रेस गौर्मेंट सीनियर स्केंडरी स्मार्ट स्कूल नगामा जिला फतेगड साहिब वल्लों त्यार कीता गया है प्यारे विद्यार्थियों आज जप्पां दस्मी जमात दा प्यला पार्ट रसाइणिक के रियावा अते समी करना दे बारे पढ़ांगे बेटे लोर क्लासेज दे विच प्पां पढ़ चुक्केयां कि पदार्था विच परिवर्तन दो तरांदा हुंदा है पातिक परिवर्तन अते रसाइणिक परिवर्तन पातिक परिवर्तन दियाव दा अर्णा ने पाणी दा उबलना बलब दा जगना आइस्क्रीम दा पिगलना तातानू कोटके उना दे अकार नू बदलना आद रिसायनिक प्रिवर्तन दियाँ दा अर्ना ने मोबत्ती दा जड़ना, तातां दा खोरन, कोले दा बढ़ना, पटाकियां दा तमा का आद जोदों कोई रिसायनिक प्रिवर्तन हुन्दा है ता असी ये कह सक्दे हां के रिसायनिक किरिया हुई है पड़्दे समय भी अप्पा सारे किरिया कर रहे हैं केडी किरिया सा किरिया पौद्दे भी निरंतर किरिया कर रहे ने केडी किरिया परकाश संसलेशन किरिया आज बेटे अप्पा पढ़ांगे रसाइनिक किरिया तो कीपाब है रसाइनिक किरियामा दिया किसमा जिमे सन्योजन किरिया, ताप निकासी किरिया, अपकटन किरिया, ताप अपकटन, भिजलई अपकटन, परकाशी अपकटन, ताप सोखी किरिया, विस्थापन किरिया, दूरा विस्थापन किरिया, अते रिडॉक्स किरियामा बारे जानकारी हासिल करांगे सो आओ शुरू कर देया कैमिकल रियक्षन जा रसाइनिक किरिया तो पाव बंतना दे टुटन ते पैदा होन करके नवे उतपादा दे निर्मान होन तो है जे में दुद्ध तो दही दा बनना LPG गैस दा जलना जा फिर आट्टे तो रोटी त्यार करना ते होर एस तरह दिया बहुत सारिया किरिया मा निरंतर साड़े आले द्वाले दे वेच्च हो रहियाने उन कोई किरिया रसाइनिक किरिया है ओधा अपनो पता के में लग दे ओधा बेटे अपन सिट्टा कुझ परेखणा दे यदा आर्थे कर देया सब तो पहला परेखण है कि अवस्था विच परिवर्तन जोदो रसाइनिक किरिया हों दिया ता वस्तु दी अवस्था दे विच परिवर्तन हो जन दे जिवें दुद्दो दहीं जा पनीर दा बनना दोद्दो जदो दहीं जब नीर बन दे ता दुद्द दी अवस्था की हो जन दिया प्रवर्तित हो जन दिया सो एहे की है रसाइनिक किरिया अगला है रंग विच परिवर्तन देखो असी अपने वाडा नू डाई करके कोई भी मन चाहिया रंग दे सकते तो एह रंग विच परिवर्तन का दे करके होंदा है रसाइनिक किरिया दे करके नेक्स्ट है गैस दी उत्पती बिटे एदेले एक बहुत इंट्रस्टिंग किरिया तोसी अपने करदे विच कर सकते हो उदेले अपनू चार चीजां चाहिए दियाने सिर्का, बेकिंग सोड़ा, एक खाली बोतल ते एक गुबारा अपने खाली बोतल दे विच एक कप सिर्का पालेना है ते फिर ओदे विच दो चमच बेकिंग सोड़े दे पानेने देन फिर अपने गुबारा जो है वो बोतल दे मूँ ते चंगी तरह नाल फिट कर देने सोड़े ते सिर्के दी आपसी किरिया दे नाल जो गैस उत्पन हुंदी है वो दे करके गुबारा जो है वो फुल जन्द है एसे ही तरह दी किरिया बेटे अगब जाओ यंतरा दी विच हुंदी है जी दे विच सिल्फियूरिक एसिड जोदो सोड़े नाल किरिया कर दे ता कार्बन डायोकसाइड गैस उत्पन हुंदी है जो अगब जोन देले ही काम मौदी है अगला प्रेखने बेटे तापमान विच परिवर्तन जे किसे किरिया दे विच टेंप्रेचर चेंज हो रहे है जि में तुसी गौर कीती हो नी है कि पाणी दे विच जोदों अपकली कोड़ देया ता कई वारी पाणी इना ज़्यादा गरम हो जन्दे कि वाला तक मारते तो temperature change एदे तो भी सान्नों जो है ओसी conclude कर देयां कि रिसाइनिक किरिया होई है next बेटे हुन अपपड़ देयां रिसाइनिक किरिया मा दियां किस मा दे बारे सबतो पहली अपने कोल जो किरिया है ओ है सन्योजन किरिया बिटे जेडे पदार्थ आपस दे विच किरिया कर देने असी उन्ना नू अभिकारक केने या ते जो हो किरिया करन तो बाद बणाओ देने उन्ना नू असी उतपाद केने या सन्योजन केरिया दे विच्च दो या दो तो वद अभिकारक आपस दे विच्च केरिया करके एक सिंगल उत्पाद बणा देने इदि आपका एक्जाम्पल्स देख देयाँ सब तो पहली एक्जाम्पल देखो अपने कोल की है कैल्शियम उक्साइड प्लस वाटर तो अपने कोल की बणे है कैल्शियम हाइड्रोकसाइड ठेक है अभिकारक किन्ने ने रेक्टेंट किन्ने ने दो ते जो उत्पाद बण रहे है उह की है सिंगल है अग्गे देखो बर्निंग उफ कोल कार्बन ते ओक्सीजन आपस दे विच रेक्ट करके की फॉर्म कर रहे है कार्बन डायोकसाइड नेच्स्ट अपने कोल है मेग्नीशियम ते ओक्सीजन रेक्ट करके की बणा आ रहे हैं एक सिंगल उत्पाद बणा रहे है तो जिस दे विच जिड़े रेक्टेंट है मतलब left side arrow तो जो अपने कोल present है वो हो दो या दो तो ज़्यादा present होन ते जो right side ते product है वो की होवे एक single होवे ता वो अपने कोल कादी example हन दी है बेटे combination reaction very good next अपने कोल ओदा है बेटे ताप निकासी के रिया exothermic reaction जेडी के रिया दे वेच बेटे उतपादा दी उतपती दी नाल नल energy release होवे उर्जा पैदा होवे ओस नो अपना की केनने है ताप निकासी के रिया जिमें देखो कुदर ती गैस दा जलना ओदे वेच मिथेन oxygen के रिया करके carbon dioxide water ते नाली की release कर रही है heat release कर रही है ता यही अपने कुल कादी है गी example ताप निकासी के रिया दी next है बेटे सा के रिया सा के रिया दे विच देखो जो दो glucose दा आकसी करन होया ता अपने कुल की रिलीज होई energy this one is बेटे very important paper दे विच अपने काशी कर देखो कोले दे बलन दे नाल वी अपने कुल की release होई heat release होई तो यह सारिया की है exothermic reactions जदो बेटी अपने कोल जो केल्शियम हाइड्रोकसाइड है इहे कार्बन डायोकसाइड दे नाल किरिया करके केल्शियम कार्बोनेट दी जो है उपतली पर्त उदिवार दे उत्ते बना दन दी है जीदे नाल की हुंदे दिवार दे उत्ते चमका जन्दी है सो इहे कोश्चन पेपर दे विच पुछले जन्दै सो अपने कोल की है के केल्शियम हाइड्रोकसाइड कार्बन डायोकसाइड दे नाल किरिया करके कादी पर्त बणा उधिने दिवारते केल्शियम कार्बोनेट दी नेक्स्ट अपने कोल जो रियक्शन है ओहो है दीकंपोजिशन रियक्शन अपकटन के रिया अपकटन के रिया देविच एक अभिकार्क ओहो टोटके ब्रेकडाउन होके अपकटे तो होके दो या दो तो वद उतपाद बुणाँद है जिमें जो दो फेरस सलफेड दे क्रिस्टल्स नो अपकटन कर देया तो फेरस सलफेड अभिकार्क एक उतपाद देखो किनने बान रहे ने फेरिक उक्साइड, सलफर डायोक्साइड ते सलफर ट्रायोक्साइड तो तिन उतपाद बान रहे ने तो एहे केडी के रहा है गिया अपकटन के रहा वोर एक्जाम्पल्स कर देया आप पहे दिया हुझे वे केल्शियम कार्बोनेट उन्हों जाद अपपा गरम कर देया ता अपने कोल की फॉर्म हुँँद है केल्शियम ओक्साइड ते कार्बन डायोक्साइड सो बेटे ताप अपकटन देविच की हुँद है के अपपा अभिकार कानू जो उर्जा दन्निया ताप दे रूप दे विच दन्निया यह बहुत इंपोर्टेंट है के जो दो लेड नाइट्रेट दे क्रिस्टल्स नो गरम कर देया ता अपने कोल की हुँद है अएज ब्राउन कलर दे अप पूरे रंग दे जड़े फ्यूम जथैगे ने ए उठ दे है ये जड़े पूरे रंग दा तुम्हा हुन दे है का दे करके हुन दे बिटे नाइट्रोजन डाइख साइड दे पैदा हुन करके हुन दे ठीक है जो फ्यूम्ज हुन्दियां वो का दे हुन्दे ने नाइट्रोजन डायोकसाइड दे सो नेक्स्ट अपने कोड़ोंदा है ओ है बिजलाई अपकटन पाणी दे बिजलाई अपकटन दी करेया वी अपने स्कूलाँ दे विच करेया कर देया तो करवी तुसी करके देख सक दियों बड़ा एदा इजी सेट अप है ओधेली अपक़ी करने एक मग लेन ओधे हीठा अपने दो डाट लगा लेने ते इन्न डाटां दे विच कारबन दे इलेक्ट्रोड फिट कर लेने इन्न इलेक्ट्रोड नूँ अपका स्विच दे हल्प दे नाल बैटरी दे नाल अटेच कर लेने ते फेर असे मग दे विच पाणी पॉने तांजो जड़ी इलेक्ट्रोड है वो पूरी तरा पाणी दे विच डुब जाने उन्न पाणी दी कंडेक्टिविटी नू बदो अण दे लई अपका दो तिन बुंदा सल्फियूरी कैस पाणी नाल पर यहां दो टेस्ट ट्यूब अपका लेने ते उनना दो वानू इलेक्ट्रोड आदे उत्ते उल्टा खड़ा कर देने उन जदो अपका स्विच अन कर देयां ते इस सेटप नू बिना छेड़े कंटा दो कंटा प्यार एन दनने यां ता अपका की अब्जर् शुरू हो जन देयां यह जड़े बुल्बले ने एहे कादे ने एहे गैस फॉर्म हो रहियांने केडियां केडियां गैसेज देखो वाटर दी लेक्ट्रोलोसीज गीती ता दो गैसां बढ़ियां हाइड्रोजन ते अगली ऑक्सीजन ठीक है ता एक होरसी चीज अब्जर् देयां कि अपने कोड एक जड़ी है पर्खनली ओदे विच वद गैस कठी होई है ते दुज़ी पर्खनली दे विच अपने कोड लगपा गोदे नालो अद्धी गैस कठी होई है ता बिटे एहे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है पेपर च पुछलिया जन देया अप पा अपने कोड जड़ी वद गैसा हा फॉर्म होई है हे केड़ी है हाइड्रोजन ते दूसरी ओक्सीजन ठीक है तो एहे बेटी अपने याद रखना हैगा पेपर च प्रशन दे बारे जरूरों दा हुंदे इसी तरीके नल डायाग्राम इहे बणी हुंदी है ते आनू लेबल करना आ जान दे हेगा के टैस्ट ट्यूब ए याते बी दे विच केड़ी आ केडियां गैसा गठियां होई है नेक्स्ट अपने कोल हैबिट है परकाशी अपकतन फोटो लिसिजज पर काशी अपकट नू ये दे विच जिमें Silver Chloride ते Silver Bromide है जदु इननो पर Sunlight दे विच जद लाइड दा एक्सपोजर इननो मिलदा हैगा ते Silver Metal पिछे बाच जन्दी है क्लोरीन ते ब्रोमीन कैसिस दे रूप दे विच्छ स्केप आउट हो जन्दे ने ते एस नो यूज कीता जन्दा है गा ब्लैक अड़ वाइट फुटोग्राफी दे विच्छ इधी अप्लिकेशन है गी है रुटीन लाइफ दे विच्छ अपका टन केरिया दे विच्छ अभिका आरकानों तोड़न दे लए अपा उर्जा दन्या किस रूप दे विच्छ ताप रूप दे विच्छ परकाश रूप दे विच्छ जा बिजलाई उर्जा दे रूप दे विच्छ चेक है अगला एक प्रशन पेपर चो पुछिया जान्द है कि डीकंपोजीशन रियक्शन आर दी ओपोजेट ओफ कॉंबिनेशन रियक्शन पाव अपकटन के रियामा सन्योजन के रियामा दे उल्ट हुंदियाने एस नूँ डिफाइन करो जाएं एस कथन दी वी आख्या करो तब एटे देखो बड़ा क्लियर है अपका टन के रिया दे विच अपने गोल की होया अभीका आर्क एक है उतपाद जादा जड़ा हैगा अपने कोल निर्मान कर रहे है ते सन्योजन दे विच की है अभीका आर्क दो या दो तो वद्ध ते उतपाद एक सिंगल उतपाद एक डूसरे दा उल्ट हो गया नँ तो एसम does ये सानी नल डिफाइन कर सकथे ओं नेक्स्ट अपने कुल है बटे ताप सुखी केरिया, ताप सुथी केरिया की हंदह। के जेडी केरिया दे विच ताप दा की हुए सुखन हवे, means अनों बारों इनर्जी प्रोवाइड करनी पवे, जे में अपका तन्दिया असी जिन्न्य व्योधार ना कीतिया, असी ओ दे विच चाहे heat दे रहे सिगे, चाहे light दे रहे सिगे, चाहे अपमा electricity बिजलाई उर्जा दे रहे सिगे, ताप ने कुल reaction जेडी है गी या, ओहो हुं दी है, ताप जेडी केरिया दे विच ताप दा सोखन हुं दे है, ओस नू की कहन दे ने, ताप सोखी केरिया, दिस वन is also very important, कि what is the difference between exothermic and endothermic reaction, ताप निकासी ते ताप सोखी केरिया दे विच अंतर की है, ताप निकासी दे विच की होने, उर्जा पैदा होनी है, है ना, उतपादा दे नाड उर्जा पैदा होनी है, ताप सोखी दे विच की है, अभिका अर्काने उर्जा दे की करने, स सोखन करने है, ठीक है, एक्जाम्पल, अगला पॉइंट अपने एक्जाम्पल दा हो गया, निकासी दे विच जिमें असी बर्निंग लिख सकते हैं, किसे भी चीज दी है ना, जिमें अपा की है, जिको दरती गैस दा जलना, ताप सोखी दे विच अपा जो अपकटन दिया जिनियां कीतियां ने एक्जाम्पल उनना चो कोई भी लिख सकते हैं, चलो, जिमें कैल्शियम कार्बोनेट नू जदो गरम कर दियां, ता फिर अपने कोल कैल्शियम ओक्साइड ते कार्बन डायोक्साइड बांदेने, सो नेक्स्ट पॉइंट दे विच अपा ने की करने इनना दी जो र्याक्षन है गी है, अपा ओ लिख देनी है, सो नेक्स्ट पेटे अपने कोलोंदी है, डिस्प्लेस्मेंट र्याक्षन विस्थापपन केरिया, इक केरिया अपा डिसकस कर दियां इस तो पहला, अपाने कॉपर सलफेट पाणी दे विच कोड या, ते ओ दे लोहे दी मेख नू पाया ते इस नू एक दो दिन लई प्याराण था ता अपा की देख देया के जो कौपर सिलफेट दा नीला रंग सीगा ओ बदल के फिक्का हरा हो गया ते जो दो लोहे दी मेख नू बाहर कड के देख देया तो ओदे ते के पूरे रंग दी पर्त जड़ी है गया हो चड़ जान दीया अपने कोड लोहे नू जा आयरन नील नू जा जंग नी लगगी ओदे ते की होई कौपर दी डेपोजेशन होगी क्यों होई ओ अपने कोल होण जस्टिफाई कर दिया तो अड़ी विस्थापपन के रिया की हों दीया विस्थापपन के रिया कि एक वद के रिया शील तत दूसरे ततनों ओदे योगिक दे विच्चों की करदन दे डिस्प्लेज करदन दे विस्थापित करदन दे जिमें copper sulfate दे विच अपपा ने लोहे दी मेख पाई, iron पाया, ता iron copper दे नालो ज़्यादा किरिया शी लेते, उन्हों उन्हें की करता, displace करता, ठीक है, ता जो copper form हुन दे, एहे लोहे दी मेख दे उते, जो है, वो अपनी पर्तबना अधन दे, ता अपनु किवे पता लगदा है, कि अपन जे एक metal नो दुझे योगिक दे, विच पॉने है, तो displacement reaction हुएगी जा नहीं, ओ बेटी अपने एक्स्प्लेइन कर दिया, on the basis of reactivity series, कि रिया शीलता लड़ी, अपने कॉपर सलफेट दे विच पाया, आईरन पाया, एस लड़ी दे विच सब तो उपर की है, सब तो वद की रिया शीलता लड़ी, जिमे जिमे अपना हेठा वालनुओं दे हैगी है, जो reactivity हैगी है, की होई जन्दी है, कटी जा रही है, तो सब हेठा की ने, सब तो काट की रिया शीलता लड़ी, तो आपने कॉपर सलफेट, कॉपर दा योगिक, ओ दे विच आईरन तो आईरन उपर प्रेजेंट है, मतलब आईरन कॉपर नालो वद की रिया शील है, तो अपने कॉपर डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन होएगी, जिमे उल्ट लइए, आईरन सलफेट दे विच कॉपर दी पत्ती पा दिये, ठीक है, कॉपर दी प्लेट अपना होदे विच प विसिस दे उत्ते, तुसी जो है, उहो देख सकते हो, चेक कर सकते हो, कि एहे कैमिकल रियक्शन होएगी, या नहीं होएगी, नेक्स्ट अपने को है बिटे, दूरा विस्थापन के रिया, डबल डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन, डबल डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन दे व करके की बनाया बेरियम सलफेट ते सोडियम क्लोराइड तो एदे विच जो बेरियम सलफेट बन दे हैगा ओखो चिट्टे रंग दे अव खेप दे रूप दे विच अपनों बन मिल दे हैगा सो इत्तो ही अपगे डिफाइन कर दे हैगिया अव खेप पन के रिया की हुंदे अव खेप और साइनिक के रिया जिस विच अव खेप दा निर्मान हुंदे है पाव ओ पधार्थ जो लिकवड दे विच जा पानी दे विच की हुंदे है अकुल अनशील हुंदे है यह ना उस तो नेक्स्ट अपने कोल जो है लेड नाइट्रेट ते सोडियम आयोडाइड एदे विच पिले रंग दे प्रेसिप्टेट का दे हैंगे ने लेड आयोडाइड दे पिले रंग दे प्रेसिप्टेट नेक्स्ट अपने कोल है silver nitrate ते sodium chloride ता एदे विच white color दे precipitate का दे हैगे ने silver chloride दे ठीक है calcium chloride ते sodium carbonate नो add करन दे ता अपने कोड एदे विच white color दे precipitate का दे calcium carbonate दे yellow color दे precipitate सेगे अपने कोड lead iodide दे ते एह बेरियम sulfate यह अपने कोड आदा है वो आदा है redox reactions जो redox किरियामा ने इह आक्सी करन दे लगू करन किरियामा दा combination हों दियाने तो आक्सी करन किरिया की है और साइनिक किरिया जिस दे विच oxygen दी प्राप्ती होवे जा फिर hydrogen दी हानी होवे उस नो की केंदे है गे ने आक्सी करन किरिया जिमें copper oxygen नाल कंबाइन करके गीबना या copper oxide ताई ही केडी किरिया है गी यह आक्सी करन किरिया रोटीन लाइफ दे विच जिमें पोजन पदार था दा खराब होना जा फिर गैस दा बढ़ना जा फिर लोहे नू जंग लगणा या आक्सी करन दिया होदा आरना ने लगू करन की हुन दे जे रसाइनिक किरिया दे विच ऑक्सीजन दी हानी जा हाइड्रोजन दी प्राप्ती होवे ता उसनू की क्यान दे ने लगू करन जिमें एस किरिया दे विच ब्रोमीन दे हाइड्रोजन ब्रोमीन नू हाइड्रोजन दी प्राप्ती होगी ता ब्रोमीन दा की होगया लगू करन अपने कोड होगया अगली किरिया दे विच देखो copper oxide ते hydrogen उन एस दे विच्च copper oxide तो copper बनिया पाव copper oxide ने oxygen दी की करती हानी it means A s दी की होगी लगू करन reduction ते जो hydrogen है एने oxygen प्रापत करके H2O बनिया एदा मतलब hydrogen दी की होई oxidation so बेटे practically जो है oxidation ते reduction simultaneously जो है क्रियामा हों दिया ने तब उस नूँ अपपा की कहन दे है गया redox reaction आपपाने डिसकस कर ली अगली देविच देखो अपने को Fe3O4 oxygen दी removal देना लेस दी की होई reduction ते hydrogen इने oxygen गेन कर लिया ते hydrogen दी की होई है अपने को oxidation आओ हुण अपपा इकवारी जिनना पड़े है ओस दी दोहराई कर देया magnesium river नो हवा विच जलोन ते केड़ा पदार्थ बनदा है हांजी बेटे शाबाश very good magnesium oxide अगला है की दी मौझूदगी दे विच शिल्वर क्लोराइड जड़ा है उसनों अपकटन हुंदा है की दे विच हुंदा हैगा very good sunlight सूर्जी परकाश next अपने कोल है उन विस्थापन किरिया आगी न iron copper दे नालो जड़ा किरिया शिल्व है ता अपने कोल की बनना हैगा copper displaced हो गया ते की बन जाना है iron sulfate अपकटन किरिया की दी विपरीत किरिया हुंदी है अपकटन अपने डिसकस भी कीता सीगा किस दी सन्योजन दी है ना combination reaction दी next अपने कोल है उर्जा उत्पन होवे उनू की कहन दी है very good ता आप निकासी के रिया ता आप निकासी के रिया next देखो जो दो lead nitrate नूँ घरम कर दी है तकेडी gas पैदा हुंदी है पकेया से कहा ना कि ब्राउन कलर दे fumes उठ दी है का दे हुंदे ने शाबाश nitrogen dioxide लो जी आवी तो आडप्रेशन आ गया बैटे जीदे वेच वद जड़ी gas उत्पन होई या केडी है शाबाश hydrogen ते दूसरी केडी है oxygen शो बैटे सानू मीद है के तो अनुए हे चैप्टर चंगी तरह नल साम जा गया होएगा ते तुसी एस दी रुवीजन ज़रूर करनी है कार रहो सुरख्यत रहो अपपा फेर मिलांगे इक नवे पाठ दे नाल थैंक यू सो मच तो सुर्ष्टर च्छनल